अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज के इस वीडियो में हम CTET MATHS PAPER-1 के टॉपिक SYMMETRY के कंसेप्ट को समझेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि SYMMETRY होती क्या है। देखिए, अगर हम किसी भी फिगर के पार्ट्स को, अ, फोल्ड करते हैं या उसको फ्लिप करते हैं तो जब वो इक्वल पार्ट्स में, अ, हमको दिखाई देते हैं और एक दूसरे को कवर भी करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, SYMMETRY कहते हैं। मतलब कि वो शेप या वो फिगर क्या है, SYMMETRY में है। यहाँ पर भी यही दिया हुआ है, if two or more parts of a figure are identical, मतलब कि पूरे एक जैसे होते हैं, आफ्टर फोल्डिंग और flipping then it is said to be SYMMETRY। मतलब कि अगर हमारे पास कोई फिगर है, फॉर एग्जांपल अगर हम ये एक स्क्वायर लेते हैं, स्क्वायर तो बन रहा नहीं है अच्छे से, हाँ ये बना स्क्वायर। अगर हम एक स्क्वायर लेते हैं और क्या करते हैं, हम इसमें एक लाइन ऐसी ड्रॉ करते हैं बीच में से, और अगर हम इस पार्ट को इसके ऊपर रखेंगे, पलटाएंगे, फोल्ड करेंगे, तो ये जो दोनों पार्ट्स हैं ना बिल्कुल इक्वल होने चाहिए। मतलब हमारे पास एक ऐसी फिगर आ जानी चाहिए कि दोनों बिल्कुल इक्वल है और दोनों पार्ट्स ने एक दूसरे को कवर कर दिए, तो उसको हम क्या कहते हैं कि ये जो फिगर है ये SYMMETRY की फिगर है, इसके अंदर SYMMETRY मौजूद है। इसकी देखिए खुसूसियात क्या क्या होने चाहिए कि दो पार्ट्स होने चाहिए और वो जो पार्ट्स होंगे वो एक दूसरे के मिरर या वाटर इमेज होनी चाहिए। मतलब कि लेफ़्ट वाला पार्ट राइट में दिखे अगर हम मिरर में देखें तो, और राइट वाला लेफ़्ट में, या फिर अगर हम ऊपर से उसको डिवाइड कर रहे हैं, जैसा बी को अगर हम डिवाइड करेंगे, बी के अंदर SYMMETRY हम यहाँ से ड्रॉ करेंगे, तो जब हम इस पार्ट को इसके ऊपर फ्लिप करेंगे तो ये इसकी वाटर इमेज रहेगा। और जब हम उसको ओवरलैप करेंगे या फोल्ड करेंगे तो क्या होना चाहिए, वो एक दूसरे को कवर करना चाहिए। एग्जैक्टली उन्होंने एक दूसरे को कवर करना चाहिए। जैसे कि हम अगर बी को डिवाइड कर रहे हैं SYMMETRY की लाइन के थ्रू, तो ये पार्ट इसको कवर कर लेंगे ना, एग्जैक्टली बी एग्जैक्टली कवर करेंगे ना इसको, तो इसको हम क्या बोलते हैं, SYMMETRY बोलते हैं। देखिए कुछ एग्जाम्पल्स दी हुई है SYMMETRY की। यहाँ पर देखिए बीच में से लाइन ड्रॉ की गई है, अगर हम इस पार्ट को इस पे रखेंगे तो ये इसको एग्जैक्टली पूरा कवर कर लेंगे, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होंगे। और ये जो पार्ट है ये इसकी मिरर इमेज है। इसी तरह ये फ्लावर में भी होगा, बीच में से हम इसको डिवाइड कर रहे हैं, जब इस पार्ट को इस पे रखेंगे, फ्लिप करके कवर करेंगे तो ये इसको पूरा कवर कर लेंगे, बिल्कुल भी एक भी पार्ट थोड़ा भी आगे पीछे या अंदर बाहर नहीं रहेगा इसके अंदर। और ये इसकी मिरर इमेज है, ये वाला पार्ट जो है ये इसकी मिरर इमेज है। उसी तरह ये इसकी एग्जाम्पल है, ये ग्रीन बोर्ड, ये देखिए स्पेक्टेकल्स में अगर हमने लिए तो इसमें भी ये स्पेक्टेकल्स के दो पार्ट ऐसे आएंगे ना हमारे पास में डिवाइड होकर, तो जब हम बीच में से इनको अगर डिवाइड करेंगे और इसको इसके ऊपर फ्लिप करके रखेंगे तो ये एग्जैक्टली मैच हो जाएगा और ओवरलैप हो जाएगा। इसका मतलब इसमें भी SYMMETRY है, इस ग्लास में भी SYMMETRY है। देखिए लाइन ऑफ SYMMETRY क्या होता है, ये कंसेप्ट को समझते हैं। लाइन ऑफ SYMMETRY क्या होता है कि हमें अगर किसी भी फिगर की SYMMETRY देखनी है तो हम उसके लिए क्या करते हैं, उसको लाइंस में डिवाइड करके देखते हैं। सबसे पहले होती है, हम ऐसी स्ट्रेट सीधी लाइन खींचते हैं, खड़ी लकीर जिसको हम बोलते हैं, स्टैंडिंग लाइन बोलते हैं ना वो। तो वो जो लाइन रहती वो खींचकर अगर दो पार्ट्स एग्जैक्टली ओवरलैप हो रहे हैं, इक्वल हो रहे हैं, तो उसको क्या बोलते हैं हम, वर्टिकल लाइन ऑफ SYMMETRY। दूसरी लाइन जो हम आड़ी खींचते हैं, स्ट्रेट लाइन ही होती है लेकिन आड़ी खींचते हैं बीच में से, हॉरिजॉन्टल लाइन, आड़ी लकीर जो होती है, ऊपर का और नीचे का पार्ट इक्वल होता है इसको फ्लिप करने के बाद, तो इसको हम क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ SYMMETRY। इसके बाद एक और लाइन ड्रॉ कर सकते हैं हम, जो तिरछी लाइन होती है हमारी, स्लैंटिंग लाइन जिसको बोलते हैं, डायगोनल शेप की जो डायगोनल लाइन होती है, इसमें क्या होता है, ये वाला और ये वाला पार्ट फ्लिप करने के बाद इक्वल हो जाता है। मतलब अगर हम इसको इसके ऊपर टर्न करके रखेंगे ना तो ये दोनों पार्ट एग्जैक्टली ओवरलैप हो जाएंगे। ये तीन टाइप की लाइन ऑफ SYMMETRY होती है। किसी भी शेप या फिगर की SYMMETRY चेक करने के लिए उसे इन तीन लाइंस उसके ऊपर ये ड्रॉ करके देखी जाती है कि वो किस टाइप की SYMMETRY में आती है या फिर उसके अंदर SYMMETRY की कितनी लाइंस ड्रॉ हो सकती है। देखिए एग्जाम्पल्स के लिए आपको कुछ शेप्स दिए हुए हैं, ज्योमेट्रिकल शेप्स। ये है स्क्वायर, स्क्वायर में कितनी लाइन ऑफ SYMMETRY आ रही है काउंट करेंगे अगर हम तो वन टू थ्री। ये है हेक्सागोन, हेक्सागोन में कितनी लाइन ऑफ SYMMETRY है, वन टू थ्री और फोर, चार लाइन है ना। यहाँ से अगर हम करें एक दो तीन चार पाँच छः, देखिए छः लाइन है इसके अंदर, सिक्स है क्योंकि इसके अंदर साइड भी सिक्स है ना, तो हम इजीली ऐसा भी समझ सकते हैं कि जिस फिगर में जितने साइड होते हैं, नॉर्मली जिस फिगर में जितने साइड, साइड्स होते हैं उसमें उतनी लाइन ऑफ SYMMETRY होती है। इक्वल डिवाइड होने चाहिए, लेकिन वो साइड्स ने भी इक्वल SYMMETRY की लाइन ड्रॉ करने के बाद वो साइड्स ने वो पार्ट्स ने भी इक्वली डिवाइड होने चाहिए और एक दूसरे को फ्लिप करने के बाद ओवरलैप करने चाहिए। ट्रायंगल में देखिए ये इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया हुआ है जिसके तीनों साइड्स इक्वल होते हैं, तो इसमें कितनी लाइन ऑफ SYMMETRY है, वन टू थ्री। इसी तरह ये पेंटागन में कितनी है, वन टू थ्री, ये थ्री, ये फोर और ये five, five lines of SYMMETRY है पेंटागन में। और ये स्टार में कितनी है, one two three four five, star के अंदर भी फाइव लाइंस ऑफ SYMMETRY है। और उसी के बरक्स अगर हम सर्कल देखते हैं तो सर्कल के अंदर कितनी होती है, इनफाइनाइट लाइंस ऑफ SYMMETRY होती है, क्योंकि सर्कल के अंदर हम बहुत सारी लाइंस SYMMETRY की ड्रॉ कर सकते हैं, वो उतनी हर लाइन पे से वो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है।
आइए कुछ अल्फ़ाबेट्स का भी हम देख लेते हैं कि अल्फ़ाबेट्स में लाइंस ऑफ SYMMETRY कितनी होती है। सबसे पहले है ए। ए के अंदर अगर हम देखेंगे कि लाइंस ऑफ SYMMETRY कितनी होती है तो ए को हम सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल लाइन ऑफ SYMMETRY के थ्रू ही डिवाइड कर सकते हैं। सीधी लाइन आएंगी ए के अंदर, क्योंकि देखिए ए की जब हम सीधी लाइन खींचेंगे ये वाली, तो इसके थ्रू ही ये और ये पार्ट इक्वल होगा, एक दूसरे की मिरर इमेज है, और फ्लिप करने के बाद या कवर करने के बाद पूरा एक दूसरे को वो कवर करेंगे। इसलिए ए के अंदर only one vertical line of SYMMETRY होती है। बी के अंदर भी only one horizontal line of SYMMETRY होती है। ये वाला पार्ट ये वाले पार्ट के एग्जैक्टली इक्वल रहेगा, फ्लिप करने के बाद वो उसको कवर कर देगा। सी के अंदर भी only one horizontal line of SYMMETRY होती है। डी के अंदर भी एक ही होती है हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ SYMMETRY। ई में भी सिर्फ एक होती है। एफ के अंदर एक भी नहीं होती है, एफ के अंदर ज़ीरो लाइन्स ऑफ SYMMETRY होती है। जी के अंदर भी ज़ीरो लाइन्स ऑफ SYMMETRY होती है। और इस एच के अंदर कितनी होती है, दो लाइन्स होती है। देखिए एच को अगर हम वर्टिकली भी डिवाइड करें तो ये मिरर इमेज रहेंगी एक दूसरे की, फ्लिप करने पर एग्जैक्टली ओवरलैप हो जाएंगी। और जब हम उसको हॉरिजॉन्टल करेंगे तो ये वाला जो दो, दो पार्ट्स है, ये और ये, ये वाला और ये वाला, ये दोनों पार्ट्स इक्वल रहेंगे। आई के अंदर भी सेम दो लाइंस ऑफ SYMMETRY होती है। अगर हम उसको वर्टिकल डिवाइड करें तो ये साइड और ये साइड इक्वल रहेंगे, और अगर हम इसको हॉरिजॉन्टल डिवाइड करें तो ये वाला और ये वाला एग्जैक्टली इक्वल आएंगे। जे के अंदर ज़ीरो लाइंस ऑफ SYMMETRY, एक भी लाइन नहीं होती SYMMETRY की। अगर हम इसको बीच में से डिवाइड करना भी चाहे तो ये वाला पार्ट यहाँ पर हो रहा है क्या रिपीट बाद में, अगर हम इसको फ्लिप करके देखना चाहे तो, इसलिए ये क्या है, ज़ीरो लाइन ऑफ SYMMETRY है जे के अंदर। उसके बाद के में कितनी होती है, के में भी ओनली वन होती है, उसको हम सिर्फ हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ SYMMETRY के थ्रू ही डिवाइड कर सकते हैं। एल के अंदर देखिए, एल को अगर हम कर रहे हैं तो एल मिड में से भी डिवाइड हुआ तो एग्जैक्टली ओवरलैप होंगे कि ये दोनों पार्ट्स नहीं होंगे। और अगर एल को हम हॉरिजॉन्टल करें तो हॉरिजॉन्टल भी क्या होगा, ये पार्ट जब यहाँ पे फ्लिप होगा तो ये ऐसा बन जाएगा, ये वाला, और ये यहाँ से कैसा आएगा, सिर्फ ऐसा आएगा, एफ की तरफ ही फिगर मिलेंगी हमको। मतलब कि यहाँ पर पूरा एग्जैक्ट दोनों इक्वल आ रहे क्या, नहीं आ रहे। मतलब इसके लिए एल में भी ज़ीरो लाइन ऑफ SYMMETRY है, एल के अंदर भी एक भी लाइन नहीं है SYMMETRY की, ज़ीरो लाइन है SYMMETRY की। एम के अंदर ओनली वन वर्टिकल लाइन है, एन के अंदर भी नहीं है। हमको लग रहा है कि एन के अंदर हो सकती है लेकिन एन में नहीं है। अगर हम इसको बीच में से डिवाइड करें और जब इस पार्ट को यहाँ पर फ्लिप करेंगे तो ये कुछ इस तरह का दिखेगा हमको, ऐसा। और ये वाला पार्ट कैसा आ जाएगा, टर्न होके लाइन के बाद से ऐसा आ जाएगा। मतलब कि इसके अंदर भी एक भी लाइन SYMMETRY की आएंगी क्या, नहीं। ओ है, ओ जो नंबर है हमारे पास में, अगर हम कैपिटल स्मॉल देखना होता है हमें, और ओ में क्या होती है, इन्फानाइट लाइंस ऑफ SYMMETRY होती है। और ये जो टू दी हुई है हमको लाइंस, ये है ना, जो अब हम, अ, अल्फ़ाबेट लेते हैं ना, अल्फ़ाबेट नहीं सॉरी नंबर्स लेते हैं ना, zero one two three four, तो देखिए ज़ीरो ओवल शेप का होता है थोड़ा, तो ज़ीरो के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो लाइन ऑफ SYMMETRY आती है। लेकिन जो ओ रहता है ओ, तो ओ के अंदर कितनी आती है? इन्फानाइट लाइंस ऑफ SYMMETRY आती है, क्योंकि ये सर्कल की तरह ही होता है ना, तो इसके अंदर हम कितनी भी लाइंस SYMMETRY की ड्रॉ कर सकते हैं। पी में भी एक भी लाइन नहीं रहेंगी, क्यू में भी zero line of SYMMETRY, R में भी ज़ीरो लाइन, एस में भी एक भी लाइन नहीं रहती है SYMMETRY की। लास्ट के जो लेटर्स है इन सब में टी, यू, वी, डब्ल्यू और वाई, इन सब में कितनी है? Only one line of SYMMETRY है। जेड में तो ज़ीरो लाइन ऑफ SYMMETRY है। एक्स के अंदर कितनी लाइन ऑफ SYMMETRY हो सकती है? फोर। देखिए जब हम इसको हॉरिजॉन्टल करेंगे तो ये दोनों पार्ट्स इक्वल होंगे, वर्टिकल करेंगे ये दोनों पार्ट्स इक्वल होंगे, जब डायगोनल करेंगे ये दोनों पार्ट्स इक्वल होंगे, और ये वाले डायगोनल पे करेंगे तो ये वाले डायगोनल पे अगर हम डिवाइड करेंगे तो ये और ये वाला पार्ट इक्वल होंगे उसकी। मतलब एक्स के अंदर कितनी होती है लाइंस ऑफ SYMMETRY? नॉर्मली इसमें दो ही बताई जाती है। जनरल, इन जनरल आपको टू और फोर में अगर आपको ऑप्शन रहा तो आपने फोर ही, टू ही सिलेक्ट करना है, नहीं टू और फोर दोनों रहे तो फोर सिलेक्ट करना है, और अगर सिर्फ आपको टू भी रहा ऑप्शन में तो वो भी करेक्ट होता है, क्योंकि उसमें सिर्फ दो ही कंसिडर की जाती है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन ऑफ SYMMETRY। ये डायगोनल लाइन का, अ, अल्फ़ाबेट्स में कंसेप्ट नॉर्मली नहीं लेते हैं। आपको CTET पे पेपर में किस किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे SYMMETRY से रिलेटेड, आपको अल्फ़ाबेट्स दे दिए जाएंगे या नंबर्स दे दिए जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा कि किस इनमें से किस में टू लाइंस ऑफ SYMMETRY है या किस में फोर लाइंस ऑफ SYMMETRY है। फॉर एग्जांपल आपको अगर क्वेश्चन में यही नंबर आ गए टी, you, we और एक्स, इसमें से अगर आपको बोला जाएगा कि फॉलोइंग जो अल्फ़ाबेट्स आपको दिए हुए हैं उसमें से टू लाइन ऑफ SYMMETRY किस में है, तो आपका आंसर क्या होगा? एक्स, क्योंकि इन सब में तो एक एक ही है ना, only vertical line of SYMMETRY, आपका आंसर एक्स होगा। उसके अलावा अगर ऐसा भी आपको क्वेश्चन आ सकता है कि फॉलोइंग अल्फ़ाबेट्स में से ज़ीरो लाइन ऑफ SYMMETRY किस में है, तो आपको पी दे दिया जाएगा और उसके अलावा ये वाले एग्जाम्पल्स दे दिए जाएंगे, तो उसका आंसर क्या रहेगा? पी, क्योंकि पी में पी ही एक ऐसा, अ, अल्फ़ाबेट है जिसमें एक भी लाइन नहीं है SYMMETRY की। उसके अलावा अगर आपको कोई शेप दे दिया जा रहा है, फॉर एग्जांपल ये एरो बनाकर दिया जा रहा है एक, दूसरा आपको ट्रायंगल दिया जा रहा है एक, इसके अलावा सर्कल दिया जा रहा है और इसके अलावा स्क्वायर दिया जा रहा है, और इसमें आपको कहा जा रहा है कि आपको बताना है टू लाइंस ऑफ SYMMETRY किस में, किस में है। तो देखिए जब हम ट्रायंगल को करेंगे only one line of SYMMETRY रहेंगी, एरो में भी only one line of SYMMETRY रहेंगी, सर्कल में infinite number of line of SYMMETRY रहेंगी, बहुत सारी रहेंगी ना। अब टू लाइंस ऑफ SYMMETRY किस में आती है? ओनली स्क्वायर में आती है। Sorry, four lines of SYMMETRY अगर आपको पूछा गया तो आप क्या देंगे उसका आंसर? स्क्वायर देंगे। या वन लाइन ऑफ SYMMETRY पूछा गया तो ये दोनों आएंगे आपको ऑप्शन में। ऐसी इसी टाइप के आपको क्वेश्चंस आते हैं SYMMETRY से रिलेटेड CTET के पेपर में।
मुझे उम्मीद है आपको SYMMETRY का कंसेप्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक को देखेंगे। एक और बात, CTET जुलाई 2023 के लिए ASAR INSTITUTE की जो न्यू बैच है, पेड बैच, वो फर्स्ट जून से स्टार्ट होने वाली है। इसका टाइमिंग रहेगा तीन से सेवन पी एम, क्लासेस का टाइमिंग तीन से सात पी एम रहेगा। और अगर आपको ये क्लासेस में एडमिशन लेना है या आप इसके रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो ये कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इस पर कॉल करके या व्हाट्सएप पर मैसेज करके इसकी इन्फॉर्मेशन सारी ले चक-, ले सकते हैं। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।